ओम शांति। 30 नवंबर 2024 आज की साकार मुरली रंगीन बड़े बड़े अक्षरों में पढ़ें, सुने और मंथन करें। हम प्रतिदिन प्रातः 6 बजे सायं 4 बजे मुरली मंथन करते हैं। आप सभी भी इस मुरली मंथन में साथी व सहयोगी बन सकते हैं, जिसके लिए इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में link दिया हुआ है, जिससे आप सवेरे शाम को रोजाना जुड़ सकते हैं। यदि आपको जुड़ने में कोई कठिनाई हो रही है तो आप इसी वीडियो के सामने देखते हुए व्हाट्सएप नंबर देख रहे हैं चलती हुई लाइन में, उस व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज करके link प्राप्त कर सकते हैं, जो रोजाना के लिए एक ही होता है। और यदि कोई प्रश्न है तो पूछ सकते हैं, कोई सुझाव है तो वो भी दे सकते हैं। अच्छा, ओम शांति। आज की मुरली का सार। मीठा मीठा बाबा कहते, मीठे बच्चे, son shows father, son shows father. मन मत को छोड़ श्री मत पर चलो, तब बाप का शो कर सके, तब बाप का नाम बाला कर सकेंगे। प्रश्न, किन बच्चों की रक्षा बाप जरूर करते ही हैं? किन बच्चों की रक्षा बाप जरूर करते ही हैं?
जो बाप के बनते हैं उन्हीं की रक्षा करेगा।
बाप, पहली बात उठती है कि बाप क्या रक्षा करते हैं? बाबा ने प्रश्न, हाँ जी,
बाप क्या
बाप शिव बाबा क्या रक्षा करते हैं?
नहीं करते।
नहीं करते।
नहीं करते।
पहली बात हमारे पास प्रश्न खड़ा होता है कि शिव बाबा रक्षा नहीं करते, क्या करते हैं? रक्षा करने, रक्षित होने की, सुरक्षित होने की विधि बताते हैं,
रास्ता बता।
विधि से।
जिससे हम सुरक्षित रहे। क्योंकि हम गलत फहमी ना पाल लें कि बाबा रक्षा करेगा। ड्रामा अनुसार जिन आत्माओं की बाबा की श्रीमत पर चलकर रक्षा होनी है, वो रक्षा होगी, वो सुरक्षित रहेंगे। बाबा किसी की भी कोई भी शारीरिक जिस्मानी सुरक्षा नहीं दे सकता।
भाई वो आते हैं,
सांसारिक सुरक्षा नहीं दे सकता। हाँ जी,
वो संगम पर आते हैं, वो यहाँ हमें पढ़ाते हैं, वो पढ़ाई के अंदर ही उसकी सब कुछ हमारा जीवन निर्भर करता है, उसी से हम सर्वलोक को प्राप्त करते हैं।
हाँ जी, हाँ जी,
तो कितना बड़ा उनका योगदान है।
No doubt. वो आकर जो ज्ञान देते हैं, हम उस ज्ञान पर चलकर हम अपने आप को सुरक्षित करते हैं, औरों को भी सुरक्षित रहने की विधि सिखाते हैं, अपने आप को श्रेष्ठ ते श्रेष्ठ दिव्य गुणों से संपन्न देवता बनाते हैं। परंतु बाबा विधि के सिवाय और कुछ नहीं करता।
बाबा विधि नहीं बताएगा तो कहाँ से हम स्वर्ग,
नो डाउट, उसके अंदर हमें कोई शक नहीं। हमें ये याद रखना है, ये याद ना रखने के कारण गलत फहमी हमारे बीके भाई बहनों के बीच में बन जाती है कि बाबा बचाएगा, बाबा मेरे बच्चों को बचाएगा, किसी भी प्रकार की मुसीबत में नहीं आने देगा, हमारी भी रक्षा बाबा करेगा, हमारा मकान गिरने वाला है उसको गिरने से रोक देगा, हमारे खेत बहा देगा, हमारे बीमार होने पर बेटे की तरह आकर पानी पिला देगा।
तो नहीं करेगा।
कितनी कहानियां बना बना करके ज्ञान अमृत में डाली गई हैं कि बाबा आकर के उस बीमार व्यक्ति को हॉस्पिटल लेके गया, उसको बचा के लाया। मतलब ये कहानियां थोड़ी देर के लिए किसी को आकर्षित कर सकती हैं, परंतु भ्रम दूर होना चाहिए। मेरा ये काम रुका हुआ था, बाबा ने आके मेरा काम करवा दिया, मेरी नौकरी लगवा दी, मेरा ये हो गया, मेरा वो हो गया, मेरी बीमारी ठीक हो गई। एक बहन ने कहा कि बाबा को मैंने कहा, देख बाबा, घुटने के ठीक करने के लिए मेरे को इतने लाख रुपए लगेंगे, ठीक है नहीं, 2 लाख लगेंगे या 1.5 लाख लगेंगे या 3 लाख लगेंगे, वो मैं आपके भंडारे में दे दूंगी, आप ये मेरे घुटने ठीक कर दो। मेरे घुटने ठीक हो गए, मैंने भंडारे में दे दिए। ये गलत फहमियां नहीं पाले। स्थूल कोई भी सुरक्षा, स्थूल सुरक्षा शिव बाबा ना देता है, ना दिया है और ना देगा। हाँ, विधि बताते हैं और उस विधि पर चलकर आप अपने आप को स्वस्थ रख सकते हैं, परंतु ड्रामा अनुसार। कल्प पहले आप यदि उस बीमारी से, उस दुख से अपने आप को नहीं बचा सके थे, तो इस बारी भी आप अपने आप को उस बीमारी से मुक्त नहीं कर सकेंगे।
वो तो आपको फेस करनी ही करनी है। ये बात हमें सबसे पहले अपनी बुद्धि के अंदर रखनी है। अब बाबा से पूछते हैं कैसे हमारी रक्षा बाबा जरूर करते हैं। जो बच्चे सच्चे हैं, जो बच्चे सच्चे हैं उनकी रक्षा जरूर होती है।
सत्य
अगर रक्षा नहीं होती है तो अंदर में जरूर कोई ना कोई झूठ होगा, अंदर में जरूर कोई ना कोई झूठ होगा।
खोट होगा
पढ़ाई मिस करना, संशय में आना, अंदर में कुछ ना कुछ झूठ है। उन्हें माया अंगुली मार देती है। अंगुली मारना मतलब क्या होता है? जैसे बच्चे बैठे होते हैं ना, खाली होते हैं, खाली हाथ शैतान का घर, इसको छेड़ दिया, उसको छेड़ दिया। तो यहाँ हमें समझ में लेना चाहिए, अच्छी तरह से समझ लेना चाहिए कि इस झूठी काया, झूठी माया और इस झूठे संसार के अंदर सभी झूठे हैं, सभी झूठे हैं, जिसके कारण ही तो दुखी हैं। सच्चे बन जाएं, सत्य स्वरूप आत्मा की स्थिति में टिक जाएं। अब मुझे बताओ कि उस आत्मा को कौन सा दुख हो सकता है? जब तक हम शरीर समझेंगे दुख आएगा। मैं जब आत्मा समझूंगा तो आत्मा को बताओ कौन सा दुख आ सकता है, कोई बता दे। पूरी दुनिया में चैलेंज है। आत्मा को सर्दी नहीं लगती, गर्मी नहीं लगती, ठंड नहीं लगती, तूफान नहीं लगता, बाढ़ में कुछ नहीं होता, उसे खाने को कुछ नहीं चाहिए, पहनने को कुछ नहीं चाहिए, रहने को कुछ नहीं चाहिए, रोटी कपड़ा मकान कुछ नहीं चाहिए। सत्य।
भाई। ये प्रकृति के बीच में आके बैठते हैं बाबा।
हाँ जी,
आत्मा जो है इतनी सेफ है कि वो कहीं भी डाल दो वो सुरक्षित है, है ना।
हाँ, सुरक्षित है।
तो फिर वो कहते हैं ना, ना रोटी चाहिए मकान चाहिए, तो ये शरीर को धारण करती है, बगैर शरीर के भी नहीं रहती।
देखिए, परमात्मा शरीर धारण नहीं करता।
परमात्मा नहीं करता।
जब आत्मा ने शरीर धारण किया तो वो झूठ के संपर्क में आ गई। अब यहाँ बाबा ने कहा कि अंदर में कुछ ना कुछ झूठ है। जब मैंने कह दिया मेरा शरीर, तो मैं झूठा हो गया ना। अब मेरे को शरीर को तो बीमारी लग सकती है ना। अब वो बीमारी बाबा ठीक नहीं करेगा।
रोटी नहीं मिल रही है आपको खाने के लिए, आप चाहे कितना तड़प तड़प के मर जाओ, आपको रोटी लाके देने वाला बाबा नहीं है, पानी भी नहीं लाके देने वाला। क्यों नहीं मिल रही आपको रोटी? क्योंकि आपने किसी को जिस आत्मा के थ्रू आपको खाना मिलना चाहिए था उसको नहीं दिया। वो आपको क्यों दे, वो आपको क्यों दे? और आपने तड़पना है, कोई ना कोई दर्द आपका कार्मिक अकाउंट में है, वो आपको लेना है, तो आपको लेना पड़ेगा। कोई दुनिया का डॉक्टर, आपका कोई परिवार का सदस्य, कोई गुरु जी, कोई महात्मा जी, कोई संत जी, कोई झाड़ फूके करने वाला गुरु जी आपके दुख को दूर नहीं कर सकता। आपने किसी का कर्जा देना है, आपको दर्द वहां पूरा होने वाला है, ठीक होने वाला है, और आप उसके पास जाएंगे, उसको कर्जा देंगे और उसके बाद वो आपका दर्द ठीक हो जाएगा। उसने दर्द ठीक नहीं किया, उतने समय तक आपने वो दुख भोगना था और उसके बाद उसको पैसा देना था और वो कर्जा बराबर होना था और इधर आपका दुख भी बराबर होना था, बाकी कोई उसने नहीं किया। आप बाबा की कुटिया में जाने थे, बाबा से आपने मिलना था, आपको हार्ट की प्रॉब्लम थी और वो आपके हार्ट की प्रॉब्लम बाबा के पास आने से, बाबा की श्रीमत पर चलने से, आपका लाइफस्टाइल चेंज होने से हार्ट की प्रॉब्लम ठीक हो गई। अब ये बाबा ने ठीक नहीं की, वो आपने अपना लाइफस्टाइल ठीक नहीं किया तो आपकी हार्ट की प्रॉब्लम क्या हो गई? क्योंकि बहुत सारी बीमारियां हमारी लाइफस्टाइल से हैं और हम अपनी लाइफस्टाइल एकदम सिंपल कर दें, एकदम सादी कर दें, जिसमें कुछ ये तला मला गंद मंद खाना पीना गंदे तरीके से रहना, मतलब चेंज कर दिया हमने लाइफस्टाइल को, टाइम पर सोना, टाइम पर उठना, टाइम पर काम करना, अब हमें बीमारी कहाँ से आएगी? तो बाबा क्या मदद करेगा? बाबा रास्ता दिखाता है, सत्य मार्ग पर ले चलता है। जितना हम सत्य मार्ग पर चलते हैं उतना सतयुगी दुनिया स्वर्ग का सुख लेने के निमित्त बनते हैं। प्रश्न, किन बच्चों के लिए माया चुंबक है? उत्तर, जो माया की खूबसूरती की तरफ आकर्षित होते हैं। माया की खूबसूरती की तरफ कौन आकर्षित होगा?
कौन आकर्षित होगा?
जो देह समझेगा।
जो देह समझेगा। देह समझेगा, पहले ही झूठ पर आ गया। जब उसके जीवन का आधार ही झूठ हो गया तो वो कहां आकर्षित होगा? झूठी दुनिया की तरफ आकर्षित होगा, झूठे सुखों की तरफ आकर्षित होगा, जिसके लिए कहा गया कि झूठे सुख को सुख कहें मानत है मन बोध। झूठे सुख को सुख समझे बैठे और बड़ा मजे मन में बड़ा आनंद मना रहे हैं कि हमारे पास सारी सुख सुविधाएं, रोटी कपड़ा मकान हमारे पास, ओ the best quality का हमारे पास अवेलेबल है। ठीक है भाई, परंतु जाने वाला है और वो दुख आने वाला है, क्योंकि जिस सुविधा को हम ले रहे हैं वो सुविधा अगले पल नहीं होगी। चाहे वो चश्मे की सुविधा हो, चाहे वो मोबाइल की सुविधा हो, तो चाहे हमारे पास एसी की सुविधा हो, चाहे इंटरनेट की सुविधा हो, जो भी सुविधाएं हैं वो सारी सुविधाएं जाने वाली हैं और जब जाएंगी तो दुख होगा। उन्हों के लिए माया चुंबक है। क्या मतलब है चुंबक का? कि वो इस संसार के सुखों में इतना चिपके हुए हैं, उन्हें बाबा आए हैं परम धाम से आकर सत्य बता रहे हैं, जिसको कहा जाता है गॉड is truth. वो सत्य परमात्मा आकर सत्य मार्ग दिखा रहे हैं, परंतु वे उधर जा नहीं सकता, वे उधर जा नहीं सकता। श्रीमत पर चलने वाले बच्चे आकर्षित नहीं हो। तो कौन सुरक्षित रहेंगे? जो बाबा की श्रीमत पर चलेंगे, जितना जितना सत्य को प्राप्त करते जाएंगे, और जो आकर्षित होंगे वो ऑटोमेटिक दुखी होंगे। माया का छोटा सा भी आकर्षण हमें सुखी बनाने से रोकता है और फिर रुलाता है, और बाबा आकर इस रुलाने से छूटने की विधि बताते हैं, छुड़ाते नहीं हैं। ओम शांति। रूहानी बाप बैठ रूहानी बच्चों को समझाते हैं, ये तो बच्चों ने निश्चय किया है। रूहानी बाप हम रूहानी बच्चों को पढ़ाते हैं, जिसके लिए ही गायन है, आत्माएं परमात्मा।
आत्माएं परमात्मा अलग रहे बहुकाल, सुंदर मेला कर दिया जब सतगुरु मिला दलाल। मूल वतन में अलग नहीं रहते हैं, वहां तो सब इकट्ठे रहते हैं। अलग रहते हैं तो जरूर आत्माएं वहां से बिछुड़ती हैं, आत्माएं वहां से बिछुड़ती हैं, आकर के अपना अपना पार्ट बजाती हैं। सतो प्रधान से उतरते उतरते तमो प्रधान बनती हैं। बुलाते हैं पतित पावन आकर हमको पावन बनाओ। बाप भी कहते हैं हम हर 5000 वर्ष के बाद आते हैं, ये सृष्टि का चक्र ही 5000 वर्ष है। आगे तुम ये नहीं जानते थे, शिव बाबा समझाते हैं तो जरूर कोई तन द्वारा समझाएंगे, ऊपर से कोई आवाज तो नहीं करते हैं। शक्ति व प्रेरणा आदि की कोई बात नहीं है। तुम आत्मा शरीर में आकर वार्तालाप करती हो। वैसे बाप भी कहते हैं मैं भी शरीर द्वारा डायरेक्शन देता हूं, फिर उस पर जितना चलते हैं अपना ही कल्याण करते हैं। श्रीमत पर चले व ना चले, टीचर को सुने व ना सुने, अपने लिए ही कल्याण व अकल्याण करते हैं। नहीं पढ़ेंगे तो जरूर फेल होंगे, नहीं पढ़ेंगे तो जरूर फेल होंगे। ये भी समझाते रहते हैं। शिव बाबा से सीखकर फिर औरों को सिखलाना है। फादर शोज सन, जिस्मानी फादर की बात नहीं है, ये है रूहानी बाप। ये कौन है? रूहानी बाप। ये भी तुम समझते हो, जितना हम श्रीमत पर चलेंगे उतना वर्षा पाएंगे। पूरा चलने वाले ऊंच पद पाएंगे। जो पूरा चलेंगे वे ऊंच पद पाएंगे, नहीं चलने वाले ऊंच पद नहीं पाएंगे। जो नहीं चलेंगे तो वे ऊंच पद नहीं पाएंगे। बाप तो कहते हैं मुझे याद करो तो तुम्हारे पाप कट जाएंगे। रावण राज्य में तुम्हारे पर पाप तो बहुत चढ़े हुए हैं, विकार में जाने से भी पाप आत्मा बनते हैं। पुण्य आत्मा और पाप आत्मा जरूर होते हैं, पुण्य आत्मा और पाप आत्मा जरूर होते हैं। पुण्य आत्मा के आगे पाप आत्माएं जाकर माथा टेकती हैं। पुण्य आत्मा के आगे जाकर आत्माएं माथा टेकती हैं। मनुष्यों को ये पता नहीं है, मनुष्यों को ये पता नहीं है कि देवताएं जो पुण्य आत्मा है वही फिर पुनर्जन्म में आते हैं। आते पाप आत्मा आते आते पाप आत्मा बनते हैं, वे तो समझते हैं ये सदैव पुण्य आत्मा है। वो क्या समझते हैं? ये तो सदैव पुण्य आत्मा है। बाप समझाते हैं पुनर्जन्म लेते लेते सतो प्रधान से तमो प्रधान तक आते हैं। हर आत्मा सतो प्रधान से कहाँ आ जाती है? तमो प्रधान पर तक आते हैं। जब बिल्कुल पाप आत्मा बन जाते हैं तो फिर बाप को बुलाते हैं। जब पुण्य आत्मा है तो याद करने की दरकार नहीं। पुण्य आत्मा है तो याद करने की दरकार नहीं।
सरकार
तो ये तुम बच्चों को समझाना है, सर्विस करनी है। बाप तो नहीं जाकर के सबको सुनाएंगे। बच्चे सर्विस करने लायक हैं तो बच्चों को ही जाना चाहिए। जिनको सर्विस करना आता है उनको जाना चाहिए, जाकर के सेवा करनी चाहिए। मनुष्य तो दिन प्रतिदिन असुर बनते जाते हैं, पहचान ना होने के कारण बकवास करने में भी देरी नहीं करते। बकवास किसे कहते हैं?
फालतू बातें
व्यर्थ बात। मनुष्य कहते हैं गीता का भगवान श्री कृष्ण है, ये बकवास है। तुम समझाते हो वे तो देहधारी है, उनको देवता कहा जाता है, श्री कृष्ण को बाप नहीं कहेंगे। ये तो सब फादर को याद करते हैं ना। आत्माओं का फादर तो दूसरा कोई हो नहीं सकता, होता ही नहीं है। ये प्रजापिता ब्रह्मा भी कहते हैं निराकार फादर को याद करना है, ये कॉर्पोरियल फादर हो जाता है। समझाया तो बहुत जाता है, कोई पूरा ना समझकर उल्टे रास्ते पर जंगल में जाकर गिरते पड़ते हैं। उल्टे रास्ते पर जाके जंगल में गिरते हैं। जंगल कहाँ है?
जो गलत जगह पर बैठते हो जंगल ही।
जहां दुख मिले, जहां कांटे चुभे, वो जंगल है।
हाँ
चाहे आप एसी कमरे में बैठे हो, एसी के कमरे को भी जंगल बना देता है,
हाँ, ये भी तो बना रखे, ये भी रोगों का घर है,
है ना? क्या करता है? बाप तो रास्ता बताते हैं स्वर्ग में जाने का, फिर भी जंगल तरफ चले जाते हैं। स्वर्ग की तरफ जाने का रास्ता अलग है, जंगल में जाने का रास्ता अलग है। वहीं पर ही स्वर्ग बन जाता है, वहीं पर ही नरक बनता है।
नरक बन जाता।
और यही पृथ्वी है। जब हम सत्य स्मृति में रहते हैं तो यही पृथ्वी हमारे लिए स्वर्ग होती है। और जब हम असत्य सत्य की स्मृति से विस्मृति में आ जाते, नर्क बन जाता। बाबा आकर सत्य स्मृति देते हैं, सत्य समझाते हैं, सत्य पर चलना सिखाते हैं। बाप समझाते हैं तुमको जंगल तरफ ले जाने वाला है रावण। तुम माया से हार खाते हो, रास्ता भूल जाते हो, तो फिर उस जंगल के कांटे बन जाते हो, वे फिर स्वर्ग में देरी से आएंगे। यहां तुम आए ही हो स्वर्ग में जाने का पुरुषार्थ करने, त्रेता को भी स्वर्ग नहीं कहेंगे। क्यों नहीं कहेंगे? त्रेता को स्वर्ग क्यों नहीं कहेंगे? कौन बताएगा?
इसमें कलाएं कम हो जाती हैं भाई त्रेता में,
कलाएं कम हो जाती।
कितनी कलाएं कम हो जाती हैं?
दो कलाएं,
वैसे तो 2 और 4 कम हो जाती।
आज बाबा की लाइन समझो। 25% कम हुआ ना, 25% का मतलब कितनी कला होंगी?
चार कला होगी, चार
4 कम।
सीधी मतलब भाषा बिल्कुल बाबा मुरली में देखता है कि कैसे बच्चे बैठे हैं और कैसे मुझे बताना है। 25% कम हुआ ना, तुम यहां आए ही हो पुरानी दुनिया छोड़ नई दुनिया में जाने। त्रेता को नई दुनिया नहीं कहेंगे भाई। 25% करेक्टर में गिरावट आ गई है, अब उसे क्या स्वर्ग कहेंगे? 25% तो दुख आ गया ना, ये कम दुख तो नहीं है ना।
सेम ही कहेंगे।
हाँ, तो त्रेता को नई दुनिया नहीं कहेंगे भाई। नापास जो होते हैं बाबा की श्रीमत पर चलने में जो 100% 75 से भी ज्यादा नंबर नहीं ले सकते उनको नापास कहा जाता है, फेल। नापास माना पास नहीं हुए, स्वर्ग के लायक नहीं बने, तो वो कहां चले गए? त्रेता में चले गए। त्रेता को नई दुनिया नहीं कहेंगे, नापास वहां चले जाते हैं क्योंकि रास्ता ठीक पकड़ते नहीं, नीचे ऊपर होते रहते हैं। तुम महसूस करते हो, तुम महसूस करते हो, जो याद होनी चाहिए वो नहीं रहती।
नहीं
स्वर्गवासी जो बनते हैं उनको कहेंगे अच्छे पास। वे 75 नंबर भी लिए तो उसको अच्छा पास कहेंगे ना। तो त्रेता वाले ना पास गिने जाते हैं। त्रेता में जाने वाले बाबा आज क्या कहता है? फेल, ना पास।
ना पास होता है।
तुम नर्कवासी से स्वर्गवासी बनते हो, नहीं तो फिर नापास कहा जाता है। या तो स्वर्गवासी बनो, 75 से ज्यादा नंबर ले लो, उस पढ़ाई में तो फिर दोबारा पढ़ते हैं। दुनिया में तो ये होता है कि फेल हो गए हो चलो दोबारा पढ़ लो, परंतु ये पढ़ाई दोबारा नहीं मिलेगी।
दोबारा
ये पढ़ाई आपको दोबारा पढ़ने के लिए नहीं मिलेगी।
ये
ये गड़बड़ है। यदि एक कल्प अपने आप को नहीं सुधारा तो किसी कल्प अपने को नहीं सुधार सकेंगे। इसमें दूसरा वर्ष पढ़ने की तो बात ही नहीं है। जन्म जन्मांतर कल्प कल्पांतर वही रिपीट होगा, वही इम्तिहान पास करते हैं जो कल्प पहले किया था। जिन्होंने एक कल्प में एग्जाम पास नहीं किया वो ना किसी कल्प में पास कर सके थे और ना किसी कल्प में पास कर सकेंगे। इस ड्रामा के राज को अच्छी रीति समझना चाहिए। कई समझते हैं हम चल नहीं सकते, बुढ़ा है तो उनको हाथ से पकड़कर चलाओ तो चलेंगे, नहीं तो गिर पड़ेंगे। परंतु तकदीर में नहीं है। कितना भी जोर लगाओ फूल बनाने का, परंतु बनते। कितना कहो कि भी आत्मा समझकर, यहाँ तो कोई मतलब ही नहीं है चलने का, हाथ पकड़ करके। वहां तो सिर्फ इतना है कि आके बैठ जाओ। अब तो ये भी सुविधा कर दी, आप आ नहीं सकते हो तो घर बैठे सुन लो भाई, बिस्तरे में बैठे बैठे लेटे लेटे सुन लो,
बिल्कुल बिल्कुल।
क्या नहीं? इससे बढ़िया और क्या क्या करे।
मैं ऊषा की मुरली चलेगी, मैं 6 बजे बिस्तर में ही लौटा रहता हूँ, <laughs> वहीं सुनता हूँ।
हाँ, क्या नहीं? तो मतलब कहने का है कि हमें बहुत अच्छी तरह से समझना है कि कितनी सुविधाएं हमारे लिए कर दी हैं। कि आप सेंटर पर नहीं जा सकते, कोई बात नहीं, घर बैठे बैठे, घर लेटे लेटे, सोए सोए, जैसे मर्जी आराम से सुन सकते हो ना।
याद कर सकते हो, सुन सकते हो।
और सुन करके मंथन करो, उसके लिए कुछ नहीं चाहिए। अपने आप को बैठकर समझाओ, लेटे लेटे समझाओ, बैठे बैठे समझाओ, काम करते हुए समझाओ, भागते हुए दौड़ते हुए समझाओ, सैर करते हुए समझाओ, एक्सरसाइज करते हुए समझाओ, जब भी समझाओ, अपने आप को समझाना है हमने। इससे आसान पढ़ाई दुनिया में कोई करा सकता है? कोई कॉपी उठाने की जरूरत नहीं, पेन उठाने की जरूरत नहीं, रजिस्टर उठाने की जरूरत नहीं, किताब उठाने की जरूरत नहीं, हाथों को शरीर को हिलाने की जरूरत नहीं। आप बिल्कुल आराम से सहज, परंतु बनते नहीं है। अक भी फूल होते हैं,
वो भी सकता।
जो ये कांटे तो चुभते हैं ना, ये जितने दुनिया में कांटे बने हुए हैं सब चुभते हैं ना। बाप कितना समझाते हैं, कल तुम जिस शिव की पूजा करते थे वे आज तुमको पढ़ा रहे हैं। हर बात में पुरुषार्थ के लिए ही जोर दिया जाता है। देखा जाता है माया अच्छे अच्छे फूलों को नीचे गिरा देती है, नीचे गिरा देती है, हड गुड तोड़ देती है। ये हड गुड कैसे तोड़ जाते हैं? हड गुड क्या होता है?
ये घुटने वगैरह।
ये कैसे टूट जाते हैं? ये
जब काम ही नहीं करेंगे टूटेंगे, बाबा की याद में नहीं रहेंगे तो।
विकार में जाने से,
बिल्कुल ठीक है,
विकार में जाने से हमारी जो ऊर्जा शक्ति है, ओज है, वो ओज हमारा नष्ट हो जाता है।
सारी खत्म
फिर ये हड्डियां कीर्तन करना शुरू कर देती है, हड्डियों की ताकत खत्म हो जाती है।
कर।
कौन तोड़ता है? माया ऐसे तोड़ती है। हमें अज्ञानतावश हम विकारों के वशीभूत हो हानिकारक हार्मोन्स बुद्धि से रिलीज कर अपने शरीर का सत्यानाश कर देते हैं, जिसको फिर ट्रेटर कहा जाता है। वो फिर बाहर जाकर कहते हैं ब्रह्मा कुमारियां भाई बहन बना देती हैं। ये धर्म तो मैंने जाके अच्छी तरह देख लिया, इतने साल मैं BrahmaKumaris में रहा, परंतु ये ब्रह्मा कुमारियां तो दुनिया का बेड़ा गर्क करने पे लगी हुई। ट्रेटर बन जाते हैं, उनको ट्रेटर कहा जाता है। बाप भी कहते हैं मेरे बनकर फिर माया के बन जाते हैं, मेरे बनते हैं फिर माया के बन जाते हैं, फिर जाकर के दुनिया को गुमराह करते हैं। तो अपने लिए भी अपना सही रास्ते से, सच्चे रास्ते से खुद को भी हटा लिया और दुनिया को भी सच्चे रास्ते से चलने से रोकने के निमित्त बन जाते हैं। तो
भाई जी सच नहीं बताते, झूठ बताते। वो ये नहीं बताते कि मैं मेरे से चलना नहीं हुआ, मैं गिर गया, ये नहीं बताते।
हाँ, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, खुद नहीं चल सकते, दोष दूसरे पर तो देंगे ना।
वो
बनकर फिर माया के बन जाते हैं तो उनको भी ट्रेटर कहा जाता है। उनकी चलन ही ऐसी हो जाती है। अब बाप माया से छुड़ाने आए हैं, बच्चे कहते हैं माया बड़ी दुस्तर है, उसे कोई नहीं जीत सकता, अपनी तरफ बहुत खींच लेती है। माया जैसे चुंबक है, इस समय चुंबक का रूप धरती है। कितनी खूबसूरती दुनिया में बढ़ गई है, कितनी खूबसूरती बढ़ गई है। आगे ये बाइस्कोप आदि थोड़े ही थे, ये सब 100 वर्ष में निकले हैं। बाबा तो अनुभवी है ना, तो बच्चों को इस ड्रामा के गुह्य राज को अच्छी रीति समझना चाहिए।
हर एक बात एक्यूरेट नूंधी हुई है। 100 वर्ष में ये जैसे बहिश्त बन गया है। ऑपोजिशन के लिए तो समझा जाता है अब स्वर्ग और ही जल्दी होना है। साइंस भी बहुत काम में आती है, ये तो बहुत सुख देने वाला भी है ना। वे सुख स्थायी हो, सुख स्थायी हो जाए, उसके लिए इस पुरानी दुनिया का विनाश भी होना है। सतयुग के सुख हैं ही भारत के भाग्य में, वे तो आते ही बाद में हैं। जब भक्ति मार्ग शुरू होता है, जब भारतवासी गिरते हैं, तब दूसरे धर्म वाले नंबरवार आते हैं। भारत गिरते गिरते एकदम पट पर आ जाता है। भारत गिरते गिरते एकदम पट पर आ जाता है, फिर चढ़ना है। यहाँ भी चढ़ते हैं, फिर गिरते हैं, कितना गिरते हैं बात मत पूछो। कोई तो मानते ही नहीं कि बाबा हमको पढ़ाते हैं। अच्छे अच्छे सर्विसेबल, जिनकी बाप महिमा करते हैं, वे भी माया के चंबे में आ जाते हैं।
आ जाते
कुश्ती होती है ना, माया भी ऐसे लड़ती है, एकदम पूरा गिरा देती है। आगे चल तुम बच्चों को मालूम पड़ता जाएगा, माया एकदम पूरा सुला देती है। फिर भी बाप कहते हैं एक बार ज्ञान सुना है तो स्वर्ग में जरूर आएंगे, बाकी पद तो नहीं पा सकेंगे ना। कल्प पहले जिसने जो पुरुषार्थ किया है वह पुरुषार्थ करते करते गिरे हैं, ऐसे ही अब भी गिरते और चढ़ते,
अभी तो भाई बता रहे थे कि 75% से पीछे वाले नापास है, और अभी कह रहा है एक बार भी आया है तो वो स्वर्ग हो जाएगा।
पर तो पद तो नहीं पाएगा ना। बात तो स्वर्ग का सुख तो नहीं मिला ना। वहां जाकर के नौकर चाकर दास दासिया बन गया। अब सतयुग में नहीं आया तो त्रेता में आ गया, सेमी स्वर्ग, उसको आधा स्वर्ग कहा है, तो नाम तो स्वर्ग लग गया ना, आधा स्वर्ग है तो, परंतु वो आधे स्वर्ग में आ गया, मतलब का द्वापर शुरू होने वाला है तो लास्ट में आ गया, तो क्या पाएगा? बात सारी एक बार एक थोड़ा सुन भी लिया, यदि वो सुन करके चेंज नहीं किया, ऐसे तो सुना सारी दुनिया ने है ना। हमारे से ज्यादा जो बाहर बैठे हैं वो BrahmaKumaris के बारे में ज्यादा जानते हैं।
जानते हैं।
क्या खाना है, क्या पीना है, कहाँ रहना है, कैसे जाना है, क्या नहीं करना है, क्या करना है, वो सारा कुछ जानते हैं, परंतु सुधरे नहीं तो क्या फायदा। अब कितने लोग हैं जिन्होंने टेलीविजन पर या किसी भी माध्यम से मुरली सुन ली है, तो क्या फायदा हुआ? कोई परिवर्तन थोड़ा आया है। परिवर्तन करेगा, 50% से ज्यादा परिवर्तन करेगा, 51 भी कर देगा तो लास्ट में आ जाएगा, पर तो क्या मिलेगा, कितना सुख मिलेगा? सारा मादार बच्चों की याद पर है कि कितना याद पर परमात्मा के डायरेक्शन पर चलते हैं। बच्चों को ये अखुट खजाना मिलता है, वे तो कितना लाखों का दिवाला मारते, कितना लाखों का दिवाला मारते हैं। कोई लाखों का धनवान बनते हैं, सो भी एक जन्म में, दूसरे जन्म में थोड़े ही इतना धन रहेगा। कर्म भोग भी बहुत है। आज सारी दुनिया में दुख का एक नाम क्या है? कर्म भोग। अपने कर्मों का फल सारे भोग रहे हैं। वहां स्वर्ग में तो कर्म भोग की बात ही नहीं होती। इस समय तुम 21 जन्मों के लिए कितना जमा करते हो। जो पूरा पुरुषार्थ करते हैं, पूरा स्वर्ग का वर्षा पाते हैं। बुद्धि में रहना चाहिए हम बरोबर स्वर्ग का वर्षा पाते हैं। ये ख्याल नहीं करना कि फिर नीचे गिरेंगे। ये सबसे जास्ती गिरे, ये सबसे जास्ती गिरे, अब फिर चढ़ना ही है। ऑटोमेटिकली पुरुषार्थ भी होता रहता है, पुरुषार्थ भी होता रहता है। बाप समझाते हैं, देखो माया कितनी प्रबल है, मनुष्यों में कितना अज्ञान भर गया है, कितना अज्ञान भर गया है। अज्ञान के कारण बाप को भी सर्वव्यापी कह देते हैं। भारत कितना फर्स्ट क्लास था, तुम समझते हो हम ऐसे थे, अब फिर बन रहे हैं। इन देवताओं की कितनी महिमा है, इन देवताओं की कितनी महिमा है, परंतु कोई जानते नहीं। कमाल की बात है, कोई जानते नहीं।
तुम बच्चों के सिवाय तुम ही जानते हो बेहद का बाप ज्ञान सागर आकर हमको पढ़ाते हैं। फिर भी माया बहुतों को संशय में ला देती है, झूठ कपट छोड़ते नहीं। तब बाप कहते हैं सच्चा सच्चा अपना चार्ट लिखो, परंतु देह अभिमान के कारण सच नहीं बताते। देह अभिमान के कारण सच नहीं बताते हैं तो वे भी विकर्म बन जाता है। वे भी क्या बन जाता है?
विक्रम बाबा
विकर्म बन जाता है। सच बताना चाहिए ना, नहीं तो बहुत सजा खानी पड़ती है, नहीं तो बहुत सजा खानी पड़ती है। गर्भ जेल में भी बहुत सजा मिलती है। कहते हैं तोबा तोबा, हम फिर ऐसा काम नहीं करेंगे। जैसे किसको मार मिलती है तो भी ऐसे माफी मांगते हैं। क्या मांगते हैं?
माफी
सजा मिलने पर भी ऐसे करते हैं। अभी तुम बच्चे समझते हो माया का राज्य कब से शुरू हुआ। पाप करते रहते हैं, बाप देखते हैं ये इतना मीठे मीठे मुलायम नहीं बनते हैं। बाप कितना मुलायम बच्चे मिसल ही हो चलते हैं। ब्रह्मा बाबा कैसे मुलायम बच्चे मिसल हो चलते हैं, क्योंकि ड्रामा पर चलते रहते हैं। कहेंगे जो हुआ ड्रामा की भावी, समझाते भी हैं कि आगे फिर ऐसा ना हो। ये बाप दादा दोनों इकट्ठे हैं ना, दादा की मत अपनी, ईश्वर की मत अपनी है। समझना चाहिए कि ये मत कौन देते हैं, ये भी बाप तो देते हैं ना। बाप की तो माननी चाहिए, बाबा तो बड़ा बाबा है ना, इसलिए बाबा कहते हैं ऐसे ही समझो, शिव बाबा समझाते हैं। नहीं तो समझेंगे तो पद भी नहीं पाएंगे, नहीं समझेंगे तो पद भी नहीं पाएंगे। ड्रामा के प्लान अनुसार बाप भी है, दादा भी है, बाप भी है, दादा भी है, बाप की श्रीमत मिलती है। माया ऐसी है, कैसी है? जो महावीर पहलवानों से भी कोई ना कोई उल्टा काम
करा दे।
करा देती है। समझा जाता है ये बाप की मत पर नहीं है।
नहीं
खुद भी फील करते हैं मैं अपनी आसुरी मत पर हूं। श्री मत देने वाला वह आकर उपस्थित हुआ है, हाजिर हुआ है, उनकी है ईश्वरीय मत। बाप खुद कहते हैं इनकी अगर कोई ऐसी मत मिल भी गई तो भी उनको मैं ठीक करने वाला बैठा हूं, उनको भी ठीक करने वाला मैं बैठा हूं। फिर भी हमने रथ लिया है ना, हमने रथ लिया तब ही इसने गाली खाई। जब हमने इस शरीर का आधार लिया, शिव बाबा कहते हैं, तब इसने गालियां खाई, नहीं तो कभी गाली नहीं खाई। मेरे कारण कितनी गाली खाते हैं, शिव बाबा महसूस कर रहा है,
मेरे कारण।
हाँ, मेरे कारण, क्योंकि मैंने इसके शरीर में प्रवेश किया है, ये कितनी गाली खाते हैं, तो इनकी भी संभाल करनी पड़े, इनकी भी संभाल करनी पड़े।
संभाल
बाप रक्षा जरूर करते हैं, जैसे बच्चे की रक्षा, बच्चों की रक्षा बाप करते हैं ना, जितना सच्चाई पर चलते हैं उतनी रक्षा होती। अब सच्चाई पर चलेगा, हाँ, फिर क्या रक्षा हुई?
आ गया, देखा नहीं।
रक्षा तो खुद करनी पड़ेगी ना, खुद अपने आप को बचाना पड़ेगा ना। झूठे की रक्षा नहीं होती। जो सच्चाई पर नहीं चलेगा, चलेगा ही झूठे रास्तों पर, गलत रास्तों पर, तो उसकी रक्षा नहीं होती। उनको तो फिर सजा कायम हो जाती है, फिक्स हो जाती है कि तू ये कर और ये पा। इसलिए बाप समझाते हैं, माया तो क्या है, एकदम नाक से पकड़ कर खत्म कर देती है। अहंकार आ जाता है, मैं इतना बड़ा ज्ञानी, बस हो गया काम। फिर बच्चे खुद फील करते हैं, माया खा लेती है, माया साबुत निकल जाती है, सीधा का सीधा, कुछ बचाती नहीं है। तो फिर पढ़ाई छोड़ देते हैं। माया खाने का मतलब क्या है?
पढ़ाई छोड़ना।
बाकी कोई माया आती, कोई माया आके हमें निगल नहीं जाती। सबसे पहला काम माया क्या करती है? बेटे सोने का टाइम है, शरीर देखो बूढ़ा हो गया है, अब इतना नहीं काम कर सकते हो, सोया रहे, बस थोड़ा थोड़ा जितना हो सकता है उतना करो।
बाप कहते हैं पढ़ाई जरूर पढ़ो। अच्छा, कहां किसका दोष है, कहां किसका दोष है, इसमें जैसा जो करेगा सो भविष्य में पाएगा। क्योंकि अभी दुनिया बदल रही है, माया ऐसी अंगुली मार देती है जो वो खुशी नहीं रहती है। फिर चिल्लाते हैं बाबा पता नहीं क्या होता है। युद्ध के मैदान में बहुत खबरदारी रहती है, युद्ध के मैदान में बहुत खबरदार रहते हैं कि कहाँ कोई अंगुली ना मार दे, जरा सा भी कोई छेड़ ना दे किसी प्रकार से। फिर भी जास्ती ताकत वाले होते हैं तो दूसरे को गिरा देते हैं। जो ताकत वाला होगा युद्ध में तो हरा ही देगा। फिर दूसरे दिन पर परखते हैं। ये माया की लड़ाई तो अंत तक चलती रहती है, नीचे ऊपर होते रहते हैं। कई बच्चे सच नहीं बतलाते हैं, इज्जत का बहुत डर है, पता नहीं बाबा कब क्या कहेंगे। जब तक सच बतलाया नहीं तब तक आगे चल ना सके, तब तक आगे चल ना सके। अंदर में खटकता रहता है, अंदर में खटकता रहता है, फिर वृद्धि हो जाती है। आप पे ही सच कभी नहीं बताएंगे, अपने आप नहीं बताएंगे सच। कहाँ दो हैं तो समझते हैं ये बाबा को सुनाएंगे तो हम भी सुना दें, ये बाबा को सुनाएंगे तो हम भी, मतलब दो हैं, पति पत्नी हैं, अब दोनों में से एक सच बोले एक झूठ बोले तो किसकी चलेगी? बाबा को सुनाएंगे तो हम भी सुना देंगे। माया बड़ी दुस्तर है, क्योंकि ये बाप दोनों हैं, जो भी गलती है जो भी अच्छाई है वो हम दोनों में एक जैसी है, ठीक है नहीं। अब वो कहे कि मैं तो पवित्र रहता हूँ और पत्नी सुनाए कि हम पवित्र नहीं रहते हैं, बाबा हमें बचाओ, तो बाबा के पास तो सच पहुंच गया ना। और बाबा को तो ये सच बताओ या ना बताओ कोई फर्क नहीं पड़ता, परंतु दुखी तो है ना। जो झूठ बोले खड़ा है वो तो अंदर अंदर गिट, हाँ अंदर ही अंदर तो खाता रहेगा ना, दुनिया के सामने तो कहेगा नहीं मैं तो ब्रह्मा कुमार हूँ, परंतु जो कमियां हैं वो तो आएंगी, वो तो जागेंगी जागेंगी।
खा रहा है।
उनकी तकदीर में फिर इतना ऊंच पद नहीं है तो सर्जन से छिपाते हैं। छिपाने से बीमारी छूटेगी नहीं, सर्जन से छिपाने से बीमारी छूटेगी नहीं।
छूटेगी
जितना छिपाएंगे उतना गिरते रहेंगे। भूत तो सब में है ना, जब तक कर्मातीत अवस्था नहीं है, कर्मातीत अवस्था नहीं है, तब तक क्रिमिनल आई भी छोड़ती नहीं है।
नहीं है,
सबसे बड़ा दुश्मन है काम। कई गिर पड़ते हैं, बाबा तो बार बार समझाते हैं, शिव बाबा के सिवाय कोई देहधारी को याद नहीं करना, किसी भी देहधारी को याद नहीं करना।
नहीं
कोई तो ऐसे पक्के हैं जो कभी किसकी याद भी नहीं आती, याद भी नहीं आती। पतिव्रता स्त्री होती है ना, उनकी कुबुद्धि नहीं होती। कुबुद्धि क्या होता है? गंदी बुद्धि, गलत रास्ते पर।
गलत रास्ते पर नहीं चलती।
अब हमने भी गलती से इसको साजन तो बना लिया है शिव बाबा को, हम जा सकते हैं कि नहीं जा सकते? <laughs> मतलब बताओ क्या करे। किसी दूसरे की बात देखनी नहीं, सुननी नहीं, दूसरे को देखना नहीं, दूसरे की सुननी नहीं, काफी है इतना, बहुत है। अच्छा, मीठे मीठे सिक्की लदे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को नमस्ते नमस्ते नमस्ते। Good morning. धारणा के लिए मुख्य सार नंबर 1, हमें पढ़ाने वाला स्वयं ज्ञान का सागर बेहद का बाप है, इसमें कभी संशय नहीं लाना।
नहीं करना।
झूठ कपट छोड़ अपना सच्चा सच्चा चाट रखना है। देह अभिमान में आकर कभी ट्रेटर नहीं बनना है।
ड्रामा को बुद्धि में रख बाप समान बहुत बहुत मीठा मुलायम नम्र बनकर रहना है। अपना अहंकार नहीं करना, अपना अहंकार नहीं दिखाना है। अपनी मत छोड़ एक बाप की श्रेष्ठ मत पर चलना है।
चलना
वरदान, एक बाप के लव में लीन हो मंजिल पर पहुंचने वाले सर्व आकर्षण मुक्त भव। कोई भी दुनिया की चीज अब मुझे आकर्षित नहीं कर सकती। बाप दादा बच्चों को अपने स्नेह और सहयोग की गोदी में बिठाकर, कौन सी गोदी है? स्नेह और सहयोग। इस गोदी पर कैसे बैठेंगे?
जब पर चलेंगे,
कहां ऊपर चले?
बाबा की सेवा पर चलेंगे, उसके प्यार जैसा दे हमें प्यार देना था,
अब ये स्नेह सहयोग की गोदी देखी है भाई आपने? कोई बैठा है आप में से? बताओ।
प्यार की बुद्धि है।
कहना तो मान लिया, प्यार की गोदी कहां से होती है?
जब 100% बन, भाई जी 100% बन जाएंगे तभी प्यार की गोदी मिलेगी।
और कौन बताएंगे?
भाई जी हम सभी से स्नेह करेंगे तो स्नेह तो
हाँ, जितना स्नेह दूसरों को देंगे उतनी देर गोदी में बैठेंगे। 100% का इंतजार करने की जरूरत नहीं है। आप 2% भी हैं तो आप 2% स्नेह दे दो तो 2% की गोदी मिल जाएगी। 10% देंगे, 50% देंगे, 20% देंगे, सारा दिन जितने लोगों को 24 घंटे में से अपना हिसाब लगाओ, कितनी आत्माओं को मैंने प्यार दिया, उतने आप प्यार की गोदी में बैठने के अधिकारी हो। ताजा ताजा खाते जाओ, ताजा ताजा देखते जाओ, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगी। वेट नहीं करो, रोजाना बस सारा दिन देखो, ये जो एक घंटा गया, इस एक घंटे में मैंने कितनी आत्माओं को प्यार दिया, तो मैं उतनी देर बाप की गोद में बैठ गया।
चांगले असते समजा, तर आपल्याला ऑटोमॅटिक भावना भेटते।
हाँ, मतलब जब हम अभी चेक करना शुरू करेंगे ना, हर घंटे हम चेक करें कि मैंने कितनी आत्माओं को सच्चा प्यार किया, समझ लो कि मैं उतनी देर बाबा की गोदी में बैठ गई। जितनी आत्माओं को मैंने बाप से मिलने का सहयोग दिया, उतनी देर मैं बाबा की गोदी में बैठ गई। ये तो अजीब है, गोदी नाम की चीज को उसके पास है ही नहीं। ये हमें बुद्धू बना रहा है क्या? ठीक बता रहा है कि बुद्धू बना रहा है?
नहीं, ठीक बता रहा हूँ,
ठीक बता रहा है। देना ही लेना है, यानी जितना हम जितने उतना तराजू तोल के बैठा हुआ है, धोखा नहीं देता है किसी भी प्रकार का, अन्याय नहीं होता है इस दुकान के ऊपर।
देंगे उतना ही मिलेगा।
सच्ची सच्ची दुकान है और कहीं मिलती नहीं है, एक ही दुकान है, एक ही हट्टी है। जिसको सुख पाना है तो इस हट्टी पर आना पड़ेगा। बाप जो है अपने बाप दादा बच्चों को अपने स्नेह और सहयोग की गोदी में बिठाकर मंजिल पर ले जा रहे हैं। जितना बांटेंगे मजा आएगा। अच्छा, आज मैं 1 घंटा गोदी पर बैठा, आज थोड़ा टाइम बढ़ाऊं भाई, 1.5 घंटा बैठूंगा। जितना मैं आत्माओं को स्नेह दूंगा, जितना मैं सहयोग दूंगा, क्या फर्क पड़ता है? वैसे भी तो उनके लिए कर रहे हैं सारा दिन, क्यों ना उसे आत्मा समझकर कर दिया जाए। सारा दिन कितना काम करते हैं सभी, कोई भी ऐसा नहीं है, सभी सारा दिन जितने भी कर्म करता है वो दूसरों के लिए करता है, अपने लिए नहीं करता। कोई भी काम, कोई भी जो कुछ भी आप करते हो वो दूसरों के लिए करते हो। क्यों ना उसे बाबा की श्रीमत पर कर दिया जाए, जिससे अनेक आत्माओं को सहयोग मिले, खुशी मिले और हमारे भी जीवन में खुशी आ जाए। ये मार्ग मेहनत का नहीं है, इसमें इस मार्ग में कोई मेहनत नहीं करनी, क्योंकि सारी आत्माएं मेरे बाप के बच्चे, मेरे भाई हैं। अब उनके लिए कुछ भी करने में कोई मेहनत थोड़ा लगेगी, ये तो मेरा भाई है। एग्जाम्पल देते हैं ना, लड़की अपने छोटे भाई को लेके खड़ी हो, काफी देर हो गई, तो किसी ने कहा भाई इतना बोझ क्यों उठा रखा है, खड़ा कर दे नीचे। कहते बोझ है ये मेरा भाई है। बताओ, लेकिन जब हाईवे की बजाय गलियों में चले जाते हो, तुम्हें इतना सीधा रास्ता बताया, तुम उसके बजाय उस रास्ते पर चलने की बजाय शॉर्टकट ढूंढते हो, इधर उधर से निकलने की कोशिश करते हो, मंजिल के निशाने से और आगे बढ़ जाते हैं तो लौटने की मेहनत करनी पड़ती है। अब मंजिल पर जाने का रास्ता ये है, इधर ना जाकर दूसरे रास्ते पर चले गए, उल्टे रास्ते पर चले गए, तो वहां से तो वापस आना पड़ेगा। रास्ता तो ये है, आपने जाना था पूर्व में, चले गए पश्चिम में। अब पश्चिम में चले गए, जितना पश्चिम में जाओगे उतना फिर पूर्व की तरफ बढ़ना पड़ेगा ना, टाइम तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा। मेहनत से बचने का साधन है एक की मोहब्बत में रहो, बस एक बाप का कहना मानो, कोई दूसरे का कहना मानेंगे तो आपको टाइम ज्यादा लग जाएगा। एक बाप के लव में लीन होकर हर कार्य करो तो और कुछ दिखाई नहीं देगा। बस एक बाप के प्यार में लीन होकर मस्त होकर के कार्य करो तो और कुछ दिखाई नहीं देगा। सर्व आकर्षणों से मुक्त हो जाएंगे, सर्व आकर्षणों से मुक्त हो जाएंगे। स्लोगन है, अपनी खुश नसीबी का अनुभव चेहरे और चलन से करा। अपनी खुश नसीबी का अनुभव चेहरे और चलन से। हम कितने खुश नसीब हैं, कैसे कराएंगे चेहरे से, कैसे कराएंगे? हमारी खुशी से सब खुश हो, खुशी बांटो। हम खुशी बांटेंगे तब तो पता लगेगा। और अपने चेहरे से और चलन से, मतलब पैसे खर्च नहीं करवाता कोई भी कि चलो भी टाफियां बांट दो, लड्डू बांट दो, नहीं, कुछ नहीं। दिल खुश मिठाई बांटो जिसपे पैसे भी खर्च ना हो। वैसे है तो फायदे वाला काम, मैं सारे फायदे बताता है।
सारा ही फायदा बताता है बाबा।
अच्छा, ओम शांति। और विस्तार से जानने के लिए प्रजापिता BrahmaKumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के किसी भी सेवा केंद्र पर संपर्क करें। और यदि कोई प्रश्न है तो 9213106986 पर केवल टेलीग्राम करें, 9650692270 पर केवल व्हाट्सएप करें, फोन नहीं। ओम शांति।